Hello students, I welcome you again. Today we discuss 8C of from your book RS Aggarwal. In this exercise we add और subtract like term. जो like terms होंगी उनको हम या तो प्लस करेंगे या फिर माइनस करेंगे, nothing else. Now question number one, question number one है बेटा, पार्ट नंबर वन ऐड करना है seven x plus three x. So seven plus three हो जाएगा बेटा ten x. In the same way seven y minus nine y. आपको सिर्फ नाइन का सिंबल का ध्यान रखना है। सेवन माइनस नाइन करेंगे तो minus two y. In the same way remaining parts आप सभी सिंप्लीफाई करेंगे। Now question number two, question number two use करते वक्त, ऐड करते वक्त देखो बेटा हमने कौन सा हमने कॉलम मेथड अप्लाई किया है। कॉलम मेथड में कैसे ऐड करेंगे, हमने सेम वेरिएबल के नीचे सेम वेरिएबल लिख लिया है। एक्स की लाइन में सारे एक्स हैं, वाई फिर वाई वाले फिर जेड वाले। अब सिंबल चेक करेंगे और इनको प्लस करेंगे। Five plus one six, six minus seven x minus x बचेगा, minus three minus two minus five y plus seven है तो प्लस टू वाई बचेगा, माइनस टू और minus one minus three plus four है तो जेड बचेगा। इन द सेम वे आप सेकंड क्वेश्चन बिल्कुल सेम इसी तरह से आपको ऐड करना है। Now question number three में आपको ये रो वाइज दी वन है, हम इन रो वाइज को कॉलम वाइज लिख लेंगे और as it is question number two की तरह हम इनको प्लस कर देंगे। Now question number four, question number four में सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्ट करते वक्त ध्यान रखना जो पहले भी बताया गया था कि जो फ्रॉम से पहले ही है वो माइनस के बाद आएगा, यानी कि two x minus five x और सिंपल इनको माइनस कर देंगे माइनस थ्री एक्स। बाकी कुछ भी नहीं है इन क्वेश्चंस में। क्वेश्चन नंबर फाइव में भी सिंप्लीफाई करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। अगर कॉलम मेथड से करेंगे तो जो फ्रॉम के बाद है उसके हम साइन चेंज कर देंगे, जैसे कि ये वाला है फाइव पॉजिटिव था, साइन चेंज किया तो नेगेटिव बन गया, सेवन ए पॉजिटिव था नेगेटिव बन गया, टू सी नेगेटिव का पॉजिटिव बन गया, फोर प्लस टू सिक्स हो गया, minus seven minus seven minus fourteen बन गया, थ्री माइनस फाइव क्या बन जाएगा two b. In the same way remaining questions हैं आपके पास। बस बेटा यही करना है हमें, प्लस माइनस और कुछ भी ऐसा कुछ अलग नहीं है करना है। ये क्वेश्चन नंबर एट है, आपके पास ए की वैल्यू है, बी की वैल्यू है, सी की वैल्यू है। A plus B plus C की वैल्यू निकालनी है। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि five x cube minus two x square plus six x plus seven में क्या प्लस करेगी सम ये आ जाए, तो सब में से हम इसको माइनस कर देंगे। सेम क्वेश्चन नंबर टेन है, P Q R S T की वैल्यू गिवन है, आपको क्या निकालना है, P plus Q plus R plus S minus T, यानी कि चारों के सम में हम टी को माइनस कर देंगे।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है what should be subtracted from this to obtain this number. So इसमें से रिजल्ट में से गिवन नंबर को हम क्या कर देंगे, minus. Same question number twenty four है, ट्वेंटी फोर में भी क्या करेंगे, नंबर में से आंसर को माइनस कर देंगे। थर्टीन भी सेम माइनस करना है, फोर्टीन भी सेम है। फिफ्टीन, फिफ्टीन में क्या कहा है कि आपको पहले तो इन दोनों का सम निकालना है, फिर इन दोनों का सम निकालना है और इनके सम में से ये वाला सम माइनस कर देंगे। सिक्सटीन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में भी माइनस करना है और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में भी माइनस करना है। तो आई थिंक आप इजीली सब्ट्रैक्शन और एडिशन आराम से कर सकते हैं। एक बार एडिशन सब्ट्रैक्शन करना आ गया तो कुछ भी ज़्यादा इसके अंदर हार्ड वर्क नहीं है। So this is eight C of chapter number eight. In next video we discuss eight D. Till then thank you, have a nice day, stay home, stay safe.